नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? पशुपालन एक लाभदायी व्यवसाय इस यूट्यूब चैनल पर मैं नितेश आप सभी का एक बार फिर से तहे दिल से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से मैं कुछ पर्सनल कारणों की वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था, तो उसके लिए मैं सबसे पहले आप सभी का क्षमा चाहता हूँ। दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये वीडियो उन लोगों के लिए है कि जो पालतू जानवर पालते हैं, जैसे कुत्ता, बिल्ली, या फिर जो पशु पालते हैं जैसे कि गाय, बकरी, भैंस, उन सभी के लिए दोस्तों आज का जो वीडियो है काफ़ी खास होने वाला है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊंगा कि जिसके इस्तेमाल से आप जो आपके पालतू जानवर हो या फिर पशु हो, उनके शरीर से आप पिस्सू यानी टिक्स, जिसे हम चीचड़ भी कहते हैं, ये आसानी से दूर कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको कुल मिला के छः ऐसे टिप्स बताऊंगा कि जिसका इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे इन चीज़ों को बुलाकर आसानी से आपके पशुओं का इलाज करके आपके पशु के शरीर से जो टिक्स होते हैं इसका हम दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक्स और शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके साथ साथ किसी दूसरे भाई को भी इसकी मदद मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों टिक्स जो है ये काफ़ी छोटे जीव होते हैं। आमतौर पर इनकी लंबाई जो है तीन से पाँच मिलीमीटर होती है। टिक्स एक्टोपैरासाइट्स यानी बाह्य परजीवी कहलाते हैं, जो स्तनधारियों, पशु पक्षी पशु पक्षियों और कभी-कभी सरीसृपों और उभयचरों के खून को चूसकर जीवित रहते हैं। टिक्स व्यापक व्यापक रूप से दुनिया भर पाए दुनिया भर में पाए जाते हैं, विशेष रूप से गर्म और नम जलवायु में। दोस्तों हमारा भारत का जो जलवायु है ये नर्म और गर्म है, इसलिए भारत में ये टिक्स की जो समस्या है ये पशु पक, जो हमारे पशुपालकों को काफ़ी सताती है। दोस्तों लगभग सभी टिक्स के दो प्रमुख परिवारों में से एक होते हैं। पहला होता है एक्सोडाइट्स यानी हार्ड टिक्स और दूसरा होता है एग्रेसाइट्स यानी सॉफ्ट टिक्स। वयस्कों में अंडाकार आकार के शरीर होते हैं जो फिट करते समय खून से लथपथ भर जाते हैं। टिक्स को आठ पैर होते हैं। टिक्स अंडे के जीवन चक्र के चार चरण होते हैं, जैसे अंडा, लार्वा, कीड़ा और वयस्क। एक्सोडिड टिक्स में तीन होस्ट होते हैं जिन्हें अपना जीवन चक्र पूरा करने के लिए कम से कम एक साल का समय लगता है। आर्गिजी टिक्स में सा, सात निम्पाल चरण यानी इंस्टार होते हैं। प्रत्येक में रक्त भोजन की आवश्यकता होती है। रक्त में प्रवेश करने की उनकी आदत के कारण टिक्स का कम से कम बारह बीमारियों के वाहक होते हैं जो मनुष्य और अन्य जानवरों को प्रभावित करते हैं। दोस्तों टिक्स ना ना सिर्फ जो पशुओं को, पक्षियों को या फिर सरीसृपों को खून चूसते हैं, बल्कि उन्हें बीमारियों से भी ग्रसित कर सकते हैं।
दोस्तों, टिक्स को नष्ट करने के लिए मार्केट में काफ़ी प्रोडक्ट उपलब्ध है, लेकिन उनकी कीमत और उपलब्धता के कारण कई बार पशुपालक इन दवाई का इस्तेमाल कर नहीं सकते। दोस्तों, आज इस वीडियो में के माध्यम से मैं आपको छः घरेलू उपाय बताने वाला हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप खुद अपने पशुओं के शरीर से टिक्स का सफाया कर सकते हैं। दोस्तों, मार्केट में जो दवाइयाँ मिलती है उनके काफ़ी साइड परिणाम होते हैं, जैसे कि ब्यूटॉक्स हो गया और अन्य जो दवाइयाँ हैं जो काफ़ी खतरनाक और काफ़ी जहरीली होती है। गलती से अगर ये टिक्स, ये जो दवाइयाँ है पशु के ज़ख्म में या फिर पशु के मुंह में और आँख में चली गई तो इससे काफ़ी तरह के साइड इफ़ेक्ट्स या फिर परेशानियाँ उत्पन्न हो सकती है। तो इसलिए दोस्तों ध्यान रहे कि कभी भी जो करना है सबसे पहले हमें घरेलू उपचार पर ही ध्यान केंद्रित करना है। तो दोस्तों, पहला जो हमारा जो उपाय होता है वो है देवदार का तेल, जिसे हम सीडर ऑयल भी कहते हैं। सीडर ऑयल एक ऐसा नुस्खा है जो पशुओं को टिक्स के साथ साथ अन्य परजीवी को भी और खुजली करने वाले कीटाणु को भी मारता है। यह ऑयल जहरीला नहीं होता, इसलिए इसे natural ticks and insect repellent यानी कुदरती परजीवी नाशक भी कहते हैं। देवदार का तेल का इस्तेमाल इस तरह किया जाता है। देवदार का तेल आप चाहे तो पशु को अपने पालतू जानवर पर सीधे ही कर सकते हैं, यानी इस तेल से कोई दूसरी चीज़ मिलाने की ज़रूरत नहीं होती। टिक्स का सफाया करने के लिए आप मार्केट से सीधा ऑयल खरीदें और इसे स्प्रे की बोतल में भरकर जिन पशुओं को या पालतू जानवरों को भी शरीर में टिक्स है उन पर छिड़का यानी स्प्रे कर सकते हैं। हमारा दूसरा जो घरेलू नुस्खा है दोस्तों वो है homemade ticks and insect repellent. पशुओं के शरीर से टिक्स और अन्य परजीवियों का खात्मा करने के लिए ये सीधा सादा फार्मूला इस्तेमाल करें। इसके लिए आपको नीचे दी गई सामग्री चाहिए। एक होता है सिट्रोनेला ऑयल जिसकी हमें नौ बूंदें चाहिए, टी ट्री ऑयल जिसकी हम छः बूंदें चाहिए, पेपरमिंट ऑयल जिसकी हमें छः बूंदें चाहिए और बादाम या जजोबा ऑयल जिसे हमें एक चम्मच चाहिए। इन सभी तेलों को एक साथ दी गई मात्रा में एक साथ मिलाएं और जिन पशु या पालतू जानवरों पर टिक्स है उन पर स्प्रे करें। तो दोस्तों, ये जो मैं होममेड जो आपको नुस्खे बता रहा हूँ इनमें ज़्यादातर के ऑयल आएंगी और इस ऑयल का जो है कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आसानी से ये मार्केट में मिल जाती है। बढ़ते आगे दोस्तों, देखते हैं हमारा तीसरा नुस्खा क्या है। तीसरा नुस्खा दोस्तों हमारा है इकोलिप्टस ऑयल यानी नीलगिरी का तेल। हम भली भांति जानते हैं दोस्तों कि नीलगिरी का तेल मनुष्य के लिए काफ़ी लाभदायी होता है। सर्दी में हम इसे काफ़ी काफ़ी इस्तेमाल करते हैं जिससे हमारी सर्दी ठीक हो सकती है। तो लेकिन ये जो टिक्स में भी काफ़ी उपयोगी है। नीलगिरी का तेल एक प्रभावी टिक्स का सफाया और नष्ट करने वाला के लिए रूप में जाना जाता है। नीलगिरी तेल की बीस बूंदों को एक छोटी सी स्प्रे बॉटल में दस सौ एम एल डिस्टिल वाटर के साथ मिलाएं। दोस्तों ध्यान रहे कि नीलगिरी के तेल को आपने डायरेक्ट नहीं यूज़ करना है, उसे दस हंड्रेड एम एल डिस्टिल वाटर के साथ मिक्स करना चाहिए। उपयोग करने से पहले अच्छे से हिलाएं। कुत्तों पर उपयोग करने के लिए सुरक्षित जो है ये नीलगिरी का तेल काफ़ी सुरक्षित है। नीलगिरी का तेल कुत्तों पर लगाने से पहले पानी से पतला होना चाहिए।
और चौथा जो हमारा जो नुस्खा है वो है नीम का तेल। नीम का तेल का उपयोग टिक्स को हटाने के और नष्ट करने के लिए एक प्राकृतिक उपचार के रूप में किया जाता है। उपयोग करने के लिए अपने हाथ की हथेली पर कई बूंदे डालें और पशु और टिक्स की जहाँ ग्रसित भाग है वहाँ पे रगड़ें। नीम के तेल में अगर बादाम या अन्य हल्के तेल को मिश्रित किया गया तो पतला होने पर यह कुत्ते के लिए सुरक्षित होता है। एक टिक्स को हटाने के लिए टिक पर सीधे नीम का तेल की एक बूंद जो बूंद या डालो और टिक्स टिक्स पशुओं के शरीर से जल्द ही बाहर निकलेगा। यानी दोस्तों ये जो नीम का तेल है ये काफ़ी गुणकारी है। इसे अगर हम थोड़ा सा पतला करें, पतला करने के लिए आप चाहे तो इसमें बादाम का तेल या फिर जाजोबा का तेल या फिर पैराशूट ऑयल भी डाल सकते हो। पतला करके अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो आपका जो पालतू जानवर कुत्ता जो है, कुत्ते पर भी हम इसके आसानी से इस्तेमाल करके उसे ये टिक्स से छुटकारा दिला सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों कि हमें कुत्ते पर इसका इस्तेमाल करने से पहले इसको थोड़ा पतला करना पड़ेगा। और हमारा अगला नुस्खा है दोस्तों सेब का सिरका, जिसे एप्पल सीडर विनेगर भी कहते हैं। सेब का सिरका पशुओं और पालतू जानवरों में मिलने वाले टिक्स और अन्य परजीवियों को नष्ट करने के लिए काफ़ी असरदार है। इसे बनाने के लिए दोस्तों आपको दो कप पानी, एक बड़े चम्मच सेब का सिरका, दो चम्मच नीम का तेल, सभी मिश्रण को टिक्स से ग्रसित पशु या पालतू जानवरों पर स्प्रे करें, टिक्स भाग जाते हैं। दोस्तों सेब का सिरका जो है ये आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है दोस्तों तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखिए, मैं आपको एक एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा कि जहाँ पे जाके आप इसको आसानी से खरीद सकते हो और ये आपके घर तक पहुँच जाएगा। दोस्तों ये जो नुस्खे हैं दोस्तों काफ़ी आसान है, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट है काफ़ी लॉन्ग टर्म यानी हंड्रेड परसेंट आपको रिज़ल्ट मिल सकता है। और छठा हमारा और आखिरी हमारा जो नुस्खा है वो है एरोमाथेरेपी एसेंशियल ऑयल, ठीक है। तो एरोमाथेरेपी एसेंशियल ऑयल केवल आ, से केवल बहुत अच्छी महक आती है, बल्कि वे प्राकृतिक Ticks repellent भी होते हैं। टिक्स नींबू, संतरा, दालचीनी, लेवेंडर, पेपरमिंट और गुलाब गेरियम की गंध से नफरत करते हैं। यानी टिक्स जो है दोस्तों, टिक्स को अगर कोई अच्छी गंध दिया जाए या फिर एक हार्ड गंध दिया जाए तो वो उनसे भागते हैं। इनमें से कोई भी एक या संयोजन का उपयोग करके स्प्रे में किया जा सकता है और टिक्स ग्रसित त्वचा पर मला जा सकता है। तो दोस्तों इस तरह से हम जो कुछ आसान ऐसे कुछ नुस्खे हैं ये हम हमारे पशु या पशुओं पर या पालतू जानवरों पर करें तो वो टिक्स से मुक्ति हम उन्हें दिला सकते हैं। दोस्तों अब बहुत सारे भाई सोचते होंगे कि यार इन्होंने जो नुस्खे बता दिए लेकिन ये दवाई या ये औषधि वनस्पति है या फिर ये जो तेल है ये कहाँ मिलेंगे, हमारे मार्केट में तो नहीं मिल रहे हैं तो कहाँ से मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो इस पोस्ट तो इस्तेमाल किए जाने वाले तेल और दवाई को आप नज़दीकी मार्केट से भी ले सकते हो। अगर नहीं मिलते हैं तो हमारी वेबसाइट पर इस संदर्भ में पोस्ट है, आप चाहे तो उस पोस्ट को पूरा पढ़े और एक हर एक नुस्खे के नीचे उन दवाइयों को ऑनलाइन खरीदने की लिंक मैंने दी है, जिसके इस्तेमाल से आप वो उस दवाई को घर बैठे मंगवा सकते हैं, यानी आपको ऑनलाइन परचेज़ करना पड़ेगा। और दोस्तों इनकी जो कीमत है दोस्तों, ये कीमत भी काफ़ी कम है, लग तकरीबन सौ से डेढ़ सौ के अंदर एक नुस्खा आपका बन जाएगा और ये नुस्खा दोस्तों आपको काफ़ी दिन तक चलता रहेगा।
तो दोस्तों इस तरह से हम ये जो मैंने छः आपको नुस्खे बताए, ये काफ़ी असरदार है और काफ़ी इफ़ेक्टिव है। दोस्तों जिन भाइयों को ये टिक्स आपके आसपास के मार्केट में नहीं मिलते हैं, जो दवाइयाँ नहीं मिलते हैं, तो वो हमारे W W W dot goat farming dot triple O इस वेबसाइट पर जाए। इस वेबसाइट पे दोस्तों मैंने इसी वीडियो के संदर्भ में का जो हमारा शीर्षक है उसी संदर्भ में मैंने पोस्ट लिखी है। उस पोस्ट को आप पढ़ें, उसमें मैंने पूरी जानकारी दी है कैसे इस्तेमाल करना है, क्या-क्या करना है। और साथ ही दोस्तों मैंने इस वीडियो जो दवाइयाँ हम हमें चाहिए इस इन नुस्खा बनाने के लिए, उन सब की लिंक्स मैंने नीचे दी है, उसको क्लिक करके आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो। ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए दोस्तों आपको उस वेबसाइट पे उस लिंक को क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप एक नए वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ पे जाके दोस्तों आप उसको परचेज़ कीजिएगा। आपका पूरा एड्रेस, आपका कॉन्टैक्ट नंबर डालेगा। चाहे तो आप इसे कैश ऑन डिलीवरी मंगा सकते हो, चाहे फिर आप वहाँ पे पेमेंट भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये जो हमारी वेबसाइट की लिंक जो है दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप वहाँ पे ज़रूर जाएँ और वहाँ पे जाके ऑर्डर ज़रूर करें। साथ ही दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी मैंने ये लिंक दी है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।